कोई प्रतिमा एक जगह लिखा है, अगर कोई प्रतिष्ठाचार्य ना मिले और कोई प्रतिमा कहीं रखी है, सौ वर्ष तक अगर कोई व्यक्ति उनको पूजत, पूजा करते रहें करते रहें करते रहें, फिर प्रतिष्ठा कराने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें पूज्यता के लक्षण आ गए। अब वो प्रतिमा अतिशयकारी हो गई। लोग कहते हैं मंदिर जी महाराज जी मंदिर क्यों बनाते? अगर पायल श्रेष्ठी ने जी हजार वर्ष पहले मंदिर नहीं बनाए होते तो आज जो गदगद भाव आपको शांतिनाथ भगवान को देखकर आता है, आता क्या? बनाने ही चाहिए। बस हम भगवान के सामने गए, हमारे ऐसे परिणाम हुए, अंदर से गदगद भाव आया, वे हमारे परिणाम हमारे पुण्य के आश्रय में कारण हैं। उन परिणामों से हमें तीव्र पुण्याश्रय होगा। यही भगवान का आशीर्वाद है। यही हमारी लाइफ में हमारा भाग बनेगा। भाग कोई दूसरी वस्तु नहीं है। और यदि हम उन्हीं भगवान के सामने क्रूरता का प्रदर्शन करें, औरंगजेब जैसा, तो भगवान ने क्या किया? भगवान कभी कुछ करते नहीं। अगर वे कुछ करें तो भगवान नहीं। औरंगजेब ने किया, उसने इतने क्रूर परिणामों से ये सब किया, उससे उसके पाप, तीव्र पापों का आश्रय हुआ, वो उसकी आत्मा के प्रदेशों के साथ एक में एक हो गए। जब वो उसको उदय में आएंगे, फल देंगे, तो रोने मजदूर नहीं मिलेंगे। हम आपसे पूछना चाहते हैं महाराज जी, हम अपने घर में बैठे बैठे भी तो वैसे परिणाम कर सकते हैं जैसे भगवान के मंदिर में होते हैं। तो प्रयास करके देख लो। कभी दारू के ठेके पर जाना दूध लेकर, और दूध है मैं पी रहा हूं, पी के बताओ, देखेंगे क्या होगा। आप दारू के ठेके पर जाकर के ग्लास में दूध भी पिएंगे तो आपको अनुभूति वो आएगी कि हम पी रहे हैं। पी रहे मतलब क्या, दूध नहीं। समझ में आ रहा? थर्ड पर्सन कोई तीसरा आपको देख रहा है कि जैन साहब दारू के ठेके के सामने खड़े हैं और आप पी रहे दूध, वो क्या कहेगा, दूध पी रहे हैं? कह सकता कभी वो? कह नहीं सकता वो। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि आप दारू के ठेके पर गए हैं, इसका मतलब है वहां आपके भाव लग नहीं सकते। एक जो चैन ड्रिंकर है, चैन स्मोकर समझते हो? चैन स्मोकर मतलब जो स्मोकिंग करता है, एक फेंकी दूसरी लगाई, दूसरी फेंकी तीसरी लगाई, उसको चैन स्मोकर बोलते हैं। एक चैन ड्रिंकर भी होता है, वो एक पौआ समझते हो, पौआ पिया फेंका दूसरा उठाया, फिर पिया फेंका तीसरा उठाया, उसको बोलते हैं चैन ड्रिंकर। वो चैन ड्रिंकर क्या करता है, पीता रहता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कितना भी बड़ा वो पियक्कड़ क्यों ना हो, अगर उसको कह दो भगवान के दरवाजे के सामने, भैया ये बहुत विदेशी है, एकदम बहुत महंगी, एक लाख का एक पौआ आया है, हाँ जाओ भगवान के सामने जाओ पियो, जा सकता वो? कितना ही उसके अंदर वो भरा हो मन में, बिल्कुल होश में नहीं है, लेकिन वो भगवान भैया मुंह से नहीं बोलेगा क्योंकि वो पिए हिल रहा है ऊपर नीचे, मगर बोलेगा क्या, भगवान भगवान हम नहीं जा पाएंगे, भगवान है। उसको ये पता है कि वो भगवान है। ये फर्क पड़ता है, इसलिए मंदिर जाना ही चाहिए। जो भाव हमारे भगवान की प्रतिमा के सामने होते हैं वे भाव तीन काल में कहीं तीसरे स्थान पर हो नहीं सकते, ये फैक्ट है। इसलिए अपने बच्चों को आपको प्रतिदिन भगवान जाना के अंदर मंदिर में जाना ही चाहिए। एक जगह लिखा है, पुण्यम जिनेंद्र परिपूज्यम साध्य माध्यम। पूरे ब्रह्मांड में यदि सर्वाधिक पुण्य संचय करने का कोई एक स्थान है तो वो है दिगंबर वीतरागी, सच्चे वीतरागी भगवान का प्रतिमा मंदिर। बस सबसे ज्यादा पुण्यर्जन होता वहां, इसलिए मंदिर तो जाना ही चाहिए। अब महाराज हम मंदिर तो गए लेकिन भिखारी बन के गए, तो जिस कर्म का, जिस कार्य का आपको करोड़ों रुपए मिलना था, आपने मुंह से मांगकर सैकड़ों में निपटा लिया। जहां आप भगवान के मंदिर में गए, नमोस्तु करके लौट के आने वाले थे, आपको मिलने थे कितने? करोड़ों, और आपने मात्र सैकड़ों रुपए मिले, मुंह से मांग लिया। कितना हमारी बिटिया का विवाह हो जाए, एक घर बन जाए, दुकान अच्छी चलने लगे, ये वो ये वो। महामूर्ख लोग हैं वे, मेरी दृष्टि में तो बकूफ माने ज्ञान, बेवकूफ हैं वे, ज्ञान से रहित। जो लोग देवादिदेव के चरणों में जाके और भूसा मांगते हैं। अरे आप गेहूं मांगो, भूसा तो फ्री में मिलेगा ही, ये फैक्ट है। मिलने की ना मिले ऐसी कोई बात ही नहीं, मिलेगा ही ये तो, इसमें तो कोई दो मत है ही नहीं। और आप जाकर के वहां भूसा मांगते हो। एक पंक्ति आई थी अभी अभी हम बोल रहे थे, सबका मालिक एक है। महाराज जी अगर भगवान के मंदिर में भगवान के पास जाने से कुछ नहीं होता तो भगवान कुछ नहीं करते, इसका मतलब ये हो गया। और जबकि हम ये कह रहे हैं कि सब कुछ भगवान करते हैं, तो महाराज जी भगवान करते हैं तो फिर आपकी दोनों भाषाओं में विरोधाभास है। इस पंक्ति को समझ लो, सब समझ में आ जाएगा। सबका मालिक एक है, लेकिन सबका मालिक एक, जैनिज्म भी कहता है कि एक है, लेकिन सबके मालिक एक में महान अंतर है। महाराज जी हम समझ नहीं पा रहे, हम समझा रहे हैं, उसी के लिए तो आए हैं। दुनिया कहती है कि सबका मालिक एक है और जैनिज्म भी ये कहता है कि सबका मालिक एक है, लेकिन दोनों पंक्तियों में जमीन आसमान का अंतर है। कैसे महाराज जी? कोई भी स्त्री यहां ऐसी है अथवा पूरे विश्व में ऐसी है जिसके दो पति हों लीगली, मतलब लौकिक सामान्य तौर पर जो कहती हो कि उसने दो पतियों से एक साथ विवाह किया हो, ऐसा है? सबके पति एक हैं, लेकिन क्या पूरा एक ही कोई ऐसा व्यक्ति जो सबका पति है?
समझ में आ गई बात? सबका मालिक एक तो है, लेकिन सबका मालिक एक नहीं है। कैसे? कोई एक ईश्वर है जो पूरे ब्रह्मांड का करता धरता है, ये उनका कहना है जो कहते हैं सबका मालिक एक है, वही सबको, सबका जीवन चला रहा है। ये हो गया सबका मालिक एक है। और जैनिज्म ये कहता है, पहले पूछता है उनसे, क्वेश्चन करता है, भैया अगर ईश्वर करता धरता है सबका, पूरे ब्रह्मांड का, तो ईश्वर क्या पक्षपाती है? अगर सबका धरता करता धरता ईश्वर है, एक ही समय में एक अमीर व्यक्ति के यहाँ जन्म ले रहा है और एक भिखारी के यहाँ जन्म ले रहा है, तो ईश्वर तो पक्षपाती हो गया, उसने तो दो पक्ष एक के साथ पक्षपात कर दिया। फिर उससे पूछा ऐसा क्यों? नहीं, बोले वो करता धरता तो ईश्वर है, लेकिन ये जो ईश्वर ने किया ये कर्म ने किया, तो कर्म ईश्वर हुआ ना, फिर ईश्वर का क्या काम? अगर ईश्वर करता है तो सब कुछ ईश्वर को कर रहा है, तो सबको फिर ईश्वर को सबको पैसा वाला बनाना चाहिए, सबको अमीर के यहाँ पैदा करना चाहिए, सबकी दुकान अच्छी चलनी चाहिए, सबका एक सा होना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो फिर इसका मतलब है कि कोई दूसरा व्यक्ति कोई कर रहा है, या तो फिर आपका ईश्वर रागी द्वेषी है, और ईश्वर रागी द्वेषी हो नहीं सकता। दो दो गाथाएं आपके सामने सुना दी। तो फिर कौन करता धरता है? तो फिर उन्होंने कहा कर्म है, उसने अपने कर्म किए थे, कर्मों से वो गरीब के यहाँ जन्म लिया और कर्मों से वो अमीर के यहाँ जन्म लिया। तो फिर ईश्वर करता धरता काय के, फिर कर्म करता धरता हो गया ना। इतनी सी बात अगर आपको समझ में आ जाए तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि सबका मालिक एक है। तो जैनिज्म ये कहता है सबका मालिक है तो एक ही, प्रत्येक स्त्री का पति तो एक है, लेकिन सबके पति अलग अलग हैं। मेरा मालिक मैं हूं, आपके मालिक आप हैं, आपके मालिक आप हैं, इनके मालिक वो हैं, उनका मालिक वो है, सबका मालिक एक है, लेकिन सबका मालिक एक नहीं है। बस इतनी सी बात है। सबका मालिक एक है लेकिन एक नहीं है, एक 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 है। हर एक व्यक्ति अपना मालिक स्वयं है। मैं अच्छे कर्म करूं और मुझे पाप कर्म का बंध हो, किसी भी ईश्वर में यह ताकत नहीं है कि वो ऐसा कर दे। मैं बुरे काम करूं और मुझे स्वर्ग में जाकर बिठा दे, पुण्य संचय कराए, किसी भी ईश्वर में, ब्रह्मांड में ना वो महावीर स्वामी, ना शांतिनाथ भगवान, ना आदिनाथ भगवान, ना भरत चक्रवर्ती, और ना हमारे गुरुदेव आचार्य भगवान गुरुदेव विद्यासागर जी महाराज, उनमें भी ये सामर्थ्य नहीं है कि किसी के पुण्य को पाप में बदल दे। किसमें सामर्थ्य है? तो महाराज जी फिर आप गुरु गुरु क्यों चिल्लाते हैं? उनके आलंबन से हमारा कल्याण होगा। जब तक हम देव का आलंबन नहीं लेंगे हमारा कल्याण नहीं हो सकता। जब तक हम शास्त्र का आलंबन नहीं लेंगे हमारा कल्याण नहीं हो सकता। जब तक हम गुरु का आलंबन नहीं लेंगे हमारा कल्याण नहीं हो सकता। दीक्षा कौन देगा? गुरु। शिक्षा कौन देगा? गुरु। ये सच्चे देव हैं, ये कौन बताएगा? गुरु। बिना गुरु के हमारा कल्याण हो नहीं सकता, लेकिन गुरु हमारा कल्याण कर नहीं सकते, क्योंकि सबका मालिक एक है। मेरा मालिक मैं हूं, उन्हें रास्ता बता दिया, निमित्त गुरु हैं।